हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to the exam master channel शिक्षा जगत समाचार आफ्टर दिवाली। आज है 15 November और आप सबका स्वागत करता हूं और आशा करता हूं कि अब दिवाली के बाद सरकार थोड़ा सा जो अभ्यर्थी बेरोज़गार हैं इनकी नई भर्ती को लेकर के थोड़ा सा सीरियस हो जाए और बच्चों को रोज़गार देने के जो मार्ग हैं वो खोल दे। तो यहाँ पर इसी में जो पहली खबर है वो यह है कि एलटी ग्रेड भर्ती भी अगले साल होगी। बचे हुए पदों पर देखिए ये सूचना निकल के आ रही कि एल टी ग्रेड शिक्षकों के 3242 पद खाली रह गए। मतलब मैं आपको बता दूं कि ऐसे ऐसे विद्या मतलब जो है विषय थे, सब्जेक्ट थे जिनकी सीटें खाली चली गई एल टी ग्रेड में, समझ गए। तो लोक सेवा आयोग में एल टी ग्रेड शिक्षक भर्ती प्रक्रिया पूरी करने में दो साल से ज़्यादा वक्त लग गया, लेकिन योग्य अभ्यर्थी ना मिलने के कारण बत्तीस सौ बयालीस पद इसी भर्ती के खाली चले गए और प्लस नौ हज़ार तीन सौ तिरालीस या छियालीस पद ऑलरेडी और खाली हो गए हैं दो सालों में। मतलब जो रिटायर हुए हैं इन दो सालों में 2018, 19 और 20 में जो होंगे, इनको ऐड करके अगर दिया जाए तो देख लीजिए। यहाँ पर बात की जाए तो कला विषय में डिग्री विवाद के कारण सैकड़ों अभ्यर्थी की नियुक्ति फंसी, ऐसे में रिक्त पदों की संख्या और बढ़ जाएगी। रिक्त पदों की भर्ती के लिए आयोग अगले साल नया विज्ञापन जारी कर सकता है और अभ्यर्थी मांग भी कर रहे हैं कि माध्यमिक शिक्षा सिद्ध निदेशालय रिक्त पदों का अधियाचन आयोग को शीघ्र भेजे। पंद्रह विषयों में एल टी ग्रेड शिक्षकों के दस हज़ार सात सौ अड़सठ पदों पर भर्ती जो है आई थी उनतीस जुलाई 2018 को। पेपर लीक मामले में हिंदी और सामाजिक विज्ञान विषय का परिणाम डेढ़ साल से ज़्यादा समय तक फंसा रहा और आयोग ने अन्य विषय का रिजल्ट पहले काफ़ी पहले जारी कर दिया था। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सामाजिक विज्ञान का रिजल्ट और हिंदी का अब आ चुका है। सात हज़ार पाँच सौ छब्बीस पदों पर अभ्यर्थी चयन हुए हैं और तीन हज़ार दो सौ बयालीस पद खाली रह गए हैं। गणित, विज्ञान और कंप्यूटर में बड़ी संख्या में सीटें खाली चली गई। विज्ञान में एल टी ग्रेड शिक्षक के 1045 पद थे, केवल चौरासी पदों पर चयन हुआ। वहीं गणित में 1035 पद में केवल 435 बच्चों का ही चयन हुआ, बाकी सीटें खाली चली गई। कंप्यूटर में सोलह पद में मात्र 36 पर ही चयन हुआ। तो अब सोचिए कि इतने बड़े बड़े अमाउंट में सीटें खाली जा रही हैं, यानी अभ्यर्थी ही नहीं मिल रहे हैं। ठीक है, तो अब इस पर जो है नई भर्ती जो आएगी तो आप लोग पहले से तैयारी करके अपने अपने विषय की योग्यता के हिसाब से और तैयारी बढ़िया कर लेंगे तो यार राजकीय इंटर कॉलेज के प्रवक्ता बन जाओगे, मतलब समझ रहे हो, प्राइमरी वगैरह कुछ नहीं उसके आगे। चयन बोर्ड के अध्यापक भर्ती में बंद हो चुके कोर्स भी मान्य होंगे। देखिए यूपी बोर्ड शिक्षकों के चयन में चल रहे सौ वर्ष पुराने नियम यहाँ पर देख लीजिए। बोर्ड एक बोर्ड होने के बाद भी एक कोर्स पढ़ने के लिए दो अलग अलग अर्हताएं रखे जाने पर अभ्यर्थियों ने सवाल खड़ा कर दिया है। हालत यह है कि विश्वविद्यालय और शैक्षिक संस्थानों की ओर से जिस कोर्स आउटडेटेड मान करके जिन कोर्सेज को बंद कर दिया गया है, माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन आयोग कोर्स आज भी जीवित रखे हैं और उनके अभ्यर्थी आज भी आवेदन कर सकते हैं। ठीक है, तो यह है भैया माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड का खेल। और इसके बाद बात करेंगे शिक्षक भर्ती धांधली के।
आठ अन्य आरोपियों पर लगेगा गैंगस्टर। उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती धांधले में आठ अन्य आरोपियों के खिलाफ भी गैंगस्टर लगेगा। हालाँकि बात करें उनहत्तर हज़ार की तो शब्द कम पड़ जाएँगे, आप सभी जानते हैं। और ये मैं कोई व्यंग नहीं कर रहा हूँ, ये हकीकत है, क्योंकि उनहत्तर हज़ार की हकीकत ही आज के डेट पर व्यंग बन चुकी है। आप देख सकते हैं कि यह भर्ती दो साल से अधिक समय ले चुकी है आई थिंक, है ना। अब क्योंकि इसी समय जो है इसका नोटिफिकेशन वगैरह आया वगैरह था, है ना। 6 जनवरी 2019 से 2020 और 2020 का ये नवंबर आ रहा है, तो मतलब दो साल होने वाला है। और अभी तक दिवाली भी बीत गई, अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र नहीं मिला है कि सभी अभ्यर्थियों को मिल गया हो। बेचारे सैंतीस हज़ार अभ्यर्थियों की ज़िंदगी जो है वो अटकी हुई है। और इस उनहत्तर हज़ार भर्ती ने इतने रंग दिखा दिए, इतने रंग दिखा दिए, तो सच बताऊं तो जिसको नौकरी मिलेगी उसे अब उतना आनंद भी नहीं आएगा, मतलब उतनी खुशी होगी ही नहीं, क्योंकि ऑलरेडी उसने इतने दुख झेल लिए, इतने पापड़ बेल लिए कि अब इसका क्या उसको खुशी होगी, मतलब अब उसे तो यकीन ही नहीं होगा, राइट। तो ये है कुछ उनहत्तर हज़ार भर्ती के रंग की बात। और यहाँ पर देखिए दो माह में दो पीसीएस परीक्षाओं के परिणाम जारी होने की उम्मीद है। खैर ये लोक सेवा आयोग की खबर है। और इसके बाद सीबीएसई ने भी दसवीं बारहवीं में पास होना बड़ा आसान बना दिया, मार्किंग पैटर्न बदल करके। तो अब बच्चे जैसे यूपी बोर्ड में फेल नहीं होते थे, वैसे अब सीबीएसई बोर्ड में भी फेल नहीं होंगे। तो अब बच्चे चलो हाई स्कूल इंटर जो है आसान हो गया है सबके लिए। तो ये था आज का शिक्षा जगत समाचार। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो लाइक करो। बाकी नई भर्ती के लिए जोर लगा रहे हैं, बहुत जल्दी आप लोग के लिए नई भर्ती जो है निकलवाया जाएगा सरकार की जेब से। Thank you so much.